दोस्तो टाटा मोटर्स एलेक्ट्रिक वेकिल डिवीजन में काफी अच्छा कर रही है और नेक्सोन इवी की सफलता के बाद अब उन्होंने टीगोर इवी फोकस बना लिया है हाला कि टीगोर इवी पहले से मार्केट में एवलेबल है फ्लीट ओनर्स के लिए जो की काफी सच दस लाग रुपए में यह गाड़ी मिल जाती थी फेम टू सब्सीडी के बाद और अभी टीगोर इवी जनरल पब्लिक के लिए जल्दी देखने को मिलेगी हाला कि यह एक ही कलर में लॉंच होगी ब्लू कलर में लॉंच होने वाली है जैसे कि आपको नेक्सोन इवी का कलर पर जो ब्लू वाला है सेम उसी तरीके से आपको टीगोर इवी देखने को मिलेगी और अगर बात करें हम वैरियंट्स की तो टीज वैरिंट्स में टीगोर इवी लॉंच होने माली है पहला जो बेस होने माला है यह एक्सम के नाम से आगा जिसमें आपको रियर देखने को मिल जाएंगे रियर वियू मिरर पर ही आपको इंडिकेटर मिल जाएगा और वील्स जो होंगे कंप्लीटली व्लाइब होने वाले हैं और सार्क फिन एंटीना यहां पर देखने को आपको मिलेगा और इसका जो थर्ड वेरिंट आने वाला है जो कि टॉपेंड वेरिंट होगा एक्स जेट प्लस डीटी के नाम से आने वाला है डीटी मतलब डूवल टोन कलर में यह गाड़ी आने वाली है इसका रूफ अगर आप देखेंगे तो कंप्लीटली यह ब्लैक फिनिस में देखने को मिलेगा और यह कार भी टोटली जिप्राउन प्लेटफॉर्म पे बेज़्ट होने वाली जैसा कि निक्सॉन इवी जिस प्लेटफॉर्म पे बेज़्ट है और टाटा मोटर्स का ऐसा कहना कि उन्होंने अब तक लगबग साढ़े 8000 से ज्यादा इवी बेची है जिसमें से 6000 से ज्या इंपेर के होम depicted चार्जर से अब इसको असाधे घटे में 100 पर्शन चार्ज कर सकते हैं और अगर फास्ट चार्जिंग की बात करने तो एक घंटे में इसको आप लगबग 80 तक चार्ज कर पाएंगे और अगर पावार ऑट्पूट की बात करें तो इसके मोट से अपने features और अपने safety पे based होने वाली है और इसमें आपको 30 से भी ज्यादा connected car features मिलने वाले हैं जैसा कि एक petrol car में आपको देखने को मिलता है तो अगर petrol car के सारे features सारी safety आपको electric car में देखने को मिले तो काफी अच्छी बात होने वाली है तो अगर ये car इतने सारे features के साथ आने में बता दिया था अगर इसको आप fast charger से charge करते हैं तो 0-80% ये एक गंटे में चार्ज हो जाएगी और नॉर्मल 15 एंपियर के चार्जर से अगर इसको आप घर में चार्ज करेंगे तो साड़े 8 गंटे में लगबग 80% इसको आप चार्ज कर पाएंगे तो insert अगर बात की जा जाने की Tata Nexon EV में और इसके बाद I hope की Tata Tigor EV भी उसी तरीके का कुछ कमाल कर पाएगी इंडियन मार्केट में अच्छी बात यह है कि Tata Motors काफी ज्यादा initiate कर रही है electric vehicle के लिए जो की काफी जरूरी है आज के समय में pollution को control करने के लिए और इसमें आपको CCS2 compatible fast charging देखने को म पाएंगे एक petrol car जिस तरीके से आप drive करते हैं उस तरीके का features इसमें देखने को मिल रहा है और अगर हम बात करें infotainment system की तो इसमें आपको 7 inch का touch screen infotainment system देखने को मिलेगा जिसमें आपको 4 speaker देखने को मिलेंगे 4 tweeters के साथ जिससे की आप music का भी आनन उठा पाएंगे और seat को आप adjust कर सकते हैं यानि की height adjustable driver seat देखने को मिलेगी comfort wise काड़ी काड़ी काफी अच्छी है इसमें आपको smart key के साथ push button का भी option देखने को मिलेगा और home charging के लिए आपको portable charging cable भी देखने को मिलेगा और अच्छी बात यह है कि यहां पे आपको 316L का boot space मिलेगा जिसको आप enhance क कर सकते हैं अगर आप इसका spare wheel निकाल देते हैं और जैसा कि मैंने पहले ही safety के बारे में बता है इसमें आपको IP67 rated waterproof battery pack and motor देखने को मिल जाएंगे dual airbag मिल जाएगा ABS with EBD CSC की technology देखने को मिल जाएगी साथ इसमें आपको hill ascent assist and hill descent assist type के features देखने को मिल जाएंगे और जैसा कि आपको पता है कि 18 अगस्त को यह गाड़ी unveil कर दी गई है तो इस गाड़ी को अगर आप book करना चाहते हैं तो Tata Motors EV के official website पर जाकर 21,000 में इस गाड़ी को आप book कर सकते हैं और इस गाड़ी की जो official launching होने वाली है वो 31 अगस्त को होने वाली है तो launch होने के बाद इसके असली features सामने आने वाले हैं हाला कि यह जितने सारे features में बता रहा हूं यह सारे rumors नहीं है यह सारे Tata Motors ने खुद confirm किये हैं बट जो चीज़ें आने वाली है वो आगे ही पता चल पाएंगी launch होने के बाद और अच्छी बात यह है कि इस गाड़ी की speed है यह 5 सेकेंड मे ही आपको 060 km तक की speed capture कर लेती है तो इसकी speed भी काफी अच्छी होने वाली है और बात कर इसके हम अगर range की तो range कंपनी का ऐसा दावा है कि लगबग 250 km तक का range इससे आपको देखने को मिलेगा क्योंकि एक लेक्लिक वेकल जब हम खरीते है तो सबसे बड़ा जो concern वारा होता है वो इसकी range होती है तो इसका range भी काफी अच्छा है 250 km कंपनी का ऐसा कहना है तो I hope की 200 के ऊपर इसकी range होने वाली है जब इसको हम Indian Road Condition के साथ चलाएंगे तो अब बारी आते इसके price की तो price क्या होने वाला है आप comment करके बता सकते हैं I think ये गारी जो launch होने वाली है 10 से 12 अ आपके बीच में launch होगी तो कैसा लगा ये वीडियो अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक कर दीजिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए आज के लिए बस अतना है थैंक्यों वेरी मॉच टेक केर बाबाए जाहिंद वन्दे मात्रम